किसी भी चीज का पश्टावा ना करें अगर वो अच्छा है तो बहत्रीन है अगर वो बोरा है तो अनुभव है भगवान भी खुद रो पड़े ये सुनकर जब एक बच्ची ने कहा कि मुझे अपनी मा से मिलने के लिए भगवान के पास जाना है किसी ने क्या खूब कहा है ए मौत सरा पहले आना करीब के घर कफन का खर्च दवाओं में निकल ना जाए आसू मुस्कुराहट से ज़ादा अच्छे होते हैं जानते हो क्यों क्योंकि मुस्कुराहट तो सभी के लिए होती है मगर आसू किसी खास के लिए होते हैं धर्म कभी खराब नहीं होता इंसान ही खराब होता है और खराब इंसान का कोई धर्म नहीं होता ना जुकने का शौक है ना जुकाने का शौक है कुछ एहसास दिल से जुड़े हैं बस उन्हें निवाने का शौक है जिन्दगी में दो चीजें हमेशा तूटने के लिए ही होती है सास और साथ सास तूटने से तो इंसान एक ही बार मरता है पर किसी का साथ तूटने से इंसान पल-पल मरता है अंधेरा वहाँ नहीं है जहां तन करीब है अंधेरा वहाँ है जहां मन करीब है वो दोस्त मेरी नजर में बहुत माईने रखते हैं यो वक्त आने पर मेरे सामने आईने रखते है असली सुन्दरता जिस शरीर को लोग सुन्दर समस्ते हैं मौत के बाद वही शरीर सुन्दर क्यों नहीं लगता उसे घर में न रखकर जला क्यों दिया जाता है जिस शरीर को सुन्दर मानते हैं जरा उसकी चम्री तो उतार कर देखो तब हकीकत दिखेगी कि भीदर क्या है भीदर तो बस रक्त, रोक, मल और कच्रा भरा बड़ा है फिर ये शरीर सुन्दर कैसे हुआ शरीर में कोई सुन्दरता नहीं है, सुन्दर होते हैं व्यक्ती की कर्म, उसके विचार, उसकी वाणी, उसका व्यवाहार, उसके संसकार और उसका चरित्र जिसके जीवन में ये सब है, वही मनुश्य इस दुनिया का सबसे सुन्दर इंसान है और जमाना भी उसी का दीवाना है किसी ने मटके से पूछा, तुम इतनी ठंडे कैसे रहते हो, मटके ने मुस्कुराकर जवाद दिया, जिसका भूत, भविश्य और वर्तमान सब मिट्टी से बना हो, उसे खमंड और कर्मी किस बात की मन और मकान को वक्त वक्त पर साफ करना बहुत जरूरी है, क्योंकि मकान में बे मतलब सामान और मन में बे मतलब कलत फेहमिया भर जाती है उम्र का हर एक दोर मजेदार है, अपने उम्र का मजा लेजिए, जिन्दा दिल रहे जनाब, ये चेहरे पे उदासी कैसी, वक्त तो बीत ही रहा है, उम्र की ऐसी की तैसी अगर आपको ये चेनल अच्छा लगे, तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक बस शियर भी करें, और कमेंट करके अपनी सुझाओ, जरूर लिखें, धन्यवाद, आपका दिन मंगल मैं हो